In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, amen. स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, जो लोग ये वीडियो सुनते हैं, आगे दूसरों को भेजते, वायरल करते, उनको हमेशा भेजने के लिए मदद दे, कृपा दे और ये लोगों का कोविड बीमारी और ब्लैक फंगस बीमारी दूर कर, बचा के रखे लोगों को दोनों बीमारी से और दूसरे हर एक बीमारी भी लोगों की टिक कर, सब कमाए लोगों का करके दे, आमीन। आज तारीख है इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस। मैं मानता हूँ परमेश्वर का जैसा कि जो लोगों ने प्रचार पहले से सुन लिए है वो सब लोग पवित्र बन गए हैं और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। माती सतारह सतारह, यीशु ने उत्तर दिया कि ये अवक्षी और अटीले लोगों में कब तक तुम्हारे साथ रहूं, कब तक तुम्हारी सहूंगा, उसे यहां मेरे पास लाओ। यीशु मसीह इधर बोल रहा कि तुम लोग कब मेरा प्रचार मान लेंगे? तुम लोगों का जो आदत है बातें टाल देने का, बातें ना मानने का, वो आदत से आप लोग कब बाहर निकलेंगे? कितना और समय मैं आप लोगों के पास रहना मांगता हूं। अभी हम देखा तो इधर मैथ्यू अध्याय सतारह है, तो कम से कम डेढ़ दो साल हुआ होएगा अभी ये समय। यीशु मसीह प्रचार करता है, बीमारियों को ठीक करता है, हर जगह जाता है। तो अब तक यीशु मसीह के ऊपर लोगों का विश्वास काफी होना मांगता था। स्वागत आपको और आपका परिवार को यूट्यूब लाइव पर यीशु मसीह के नाम से। God bless you all.
यीशु मसीह को शायद डेढ़ दो साल हुआ इधर, तो हमकी हमको अभी कैथोलिक को अभी कितना साल हुआ? तुम्हारा डेढ़ साल का बच्चा है, वो बीमारी लोगों को ठीक कर सकता है? ये लोग बोलता है नहीं कर सकते। ये जो बाप ये बेटे को जो लेके आया था वो बोलता है यीशु मसीह को, तुम्हारे चेले मेरे बेटे को चंगाई नहीं दे सकते। कितना रहे उसके साथ, यीशु मसीह के साथ चेले डेढ़ दो साल रहे, तो तुम्हारा डेढ़ दो साल का बच्चा लोगों को चंगाई दे सकता है नहीं दे सकता? काय को नहीं दे सकता? वो पेट में से सुन रहा है तेरी बात, जो तेरा है वो तेरा बच्चे का है। जो तुम लोग अभी कितने साल के हैं, बाईस साल है, पच्चीस साल है, तीस साल है, शादीशुदा तुम आ, मर्द और बीवी, तो जितना तुम्हारा विश्वास है वही विश्वास ये डेढ़ दो साल का बच्चे का भी उतना ही होना मांगता है। कितना जो औरत और मर्द का जो विश्वास है, तुमको अभी तीस साल हो गया तो बच्चे का भी विश्वास तीस साल का होना मांगता है। वो भले डेढ़ साल का हो, दो साल का हो, वो भी बच्चा दूसरों को टिक करना मांगता है। कितना अब भी बात बोलने लगा बस तभी से। वो भी एक शब्द है बाइबल में, जाके देख ले। जो बच्चा माँ का दूध पीता है वो भी बच्चा दूसरों का भलाई कर सकता है, जाके पढ़ के देख ले। तो उसमें किसका विश्वास चलता है? माँ बाप का विश्वास जो है वो बच्चा पैदा होने से पहला नौ महीने तक पेट से वो लेके आता है। अगर माँ बाप झगड़े करते तो बच्चों के अंदर डर पैदा होती है और बाद में बच्चा पूरा डर डर के मारे जीता जीता है, बड़ा होता है। तो तुम लोग बोलते ये हमारा बच्चा डरपुक है, शर्माता है, लोगों से बात ज़्यादा नहीं करता, आ, कमरे के अंदर भागता है, कोई आएगा तो रिश्तेदार, उसको डर है। किसकी? माँ बाप को झगड़ा करता था, उसको पेट के अंदर उसको डर पैदा हो गया, उसके अंदर शैतान है, शैतान को उसको पूरा डरा के खत्म करके रखा है पैदा होने से पहला ही। अगर माँ बाप दोनों पवित्र है, यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, तो बच्चा जब भी बोलता है तब से शैतान को टिकाने को लगा देगा। शैतान छोटा बच्चे को डर के भाग जाएगा, क्योंकि उसका जो पहला जो शब्द है वो होएगा यीशु, मामा डाडा नहीं होएगा।
मामा डाडा बाद में आता है, यीशु पहला आना मांगता है जिंदगी में। देने वाला कौन है? मामा डाडा है? नहीं है। मामा डाडा को कौन देता है? यीशु देता है ना। तो बच्चे को कौन दे, देता है? यीशु देता है। किसकी, आ, किसका आधार लेके? सिर्फ मामा डाडा एक आधार है बीच में। अगर वो बच्चे का भला चाहता है मामा डाडा, तो मामा डाडा को पहला पवित्र कैथोलिक बनना मांगता है, नहीं तो ये बच्चे का वाट लगेगा। तो यीशु मसीह बोलता कितना समय लगेगा तुम लोगों को विश्वासी बनने को? कैथोलिक लोगों को अभी जन्म से कैथोलिक लोग है, शादीशुदा है, तो अभी और कितना समय लगेगा? कभी पवित्र कैथोलिक बन जाएंगे तुम? बनेंगे? तुम्हारा माँ बाप तो बिना पवित्र कैथोलिक बने हुए मर के गए, तुम्हारा बुजुर्ग लोग भी पवित्र कैथोलिक नहीं बने। यीशु का यीशु मसीह का जैसा घर में कोई नहीं था, गांव में भी नहीं था। तो अभी हमको ये जो श्राप जो आया है, हमारा घर वालों का जो श्राप आया है, उसको हम लोग इधर से बंद करना मांगता है। श्राप को हम खत्म कभी करेगा? जब भी मैं पवित्र कैथोलिक बनेगा तो ये श्राप मेरे से निकल जाएगा। ये श्राप को मैं डांटेगा और मेरे जीवन से भगा देगा, इधर से बंद करेगा मेरे जीवन में। जो वो लोग भुगत के गए हैं माँ बाप, उसका तो बैंड बज गया, वो खत्म हो गया, उसका हिसाब किताब बंद हो गया। अगर कोई जीवित है तो वो लोगों को बचा दो, जल्दी जाके वो लोगों को पहला बचा दे मरने से पहला। मरने से पहला लोग यीशु मसीह का जैसा कार्य करना मांगता है। सिर्फ पवित्र कैथोलिक बन के मरेगा कुछ फायदा नहीं है। वो सिर्फ क्रूज, क्रूस पे तो जो इंसान था, चोर था, उसने बोला यीशु मेरे को भी आज आपके साथ स्वर्ग में लेके जा। तो यीशु बोला हाँ आज तू मेरे साथ स्वर्ग में रहेगा। तो ये है जो यीशु मसीह से पहले जो लोग मरे थे, वो यीशु मसीह का प्रचार, तीन दिन यीशु मसीह ने प्रचार किया, सिर्फ प्रचार सुन के ये लोग स्वर्ग में गया, जिसने यीशु मसीह को माना है। तभी का ये परमेश्वर का वो लोगों के लिए ऐसा बना के परमेश्वर ने रखा था। लेकिन अभी हमारा क्या है? अभी हम लोगों का यीशु मसीह के बाद हम लोग पवित्र कैथोलिक होने के बाद यीशु मसीह का कार्य करना मांगता है। एक लड़का और लड़की दोनों शादी से पहले पवित्र कैथोलिक है, मारियम और, अ, जोसेफ का जैसा।
उनका जैसा दोनों पवित्र कैथलिक है तो बच्चा पवित्र कैथलिक, वो दोनों पवित्र थे, तो आप दोनों औरत ये अभी लड़का और लड़की शादी करते अभी का, वो दोनों पवित्र कैथलिक है और उनका बच्चा पवित्र कैथलिक बड़ा होएगा। तो इधर वो बच्चे को कुछ भी नुकसान, कुछ भी बीमारी, कुछ भी मुश्किल उसके जीवन में और उसके बड़ा होने में, स्कूल में, कॉलेज में इसको कुछ भी दखल नहीं आएगी, क्योंकि उसका जो जाड़ है, उसका जो माँ बाप है वो पवित्र कैथलिक है। दोनों दोनों प्रचार करते हैं, दोनों लोगों को यीशु मसीह का चेले बनाते हैं और दोनों बुरे लोगों को, बीमार को ठीक करता है और भूत को भगाता है। ये करना मांगता है। अभी ये जब भी बुढ़े होएंगे, ये जो अभी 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 शादी हुआ है, अभी अभी उनको बच्चा हुआ है, सब पवित्र कैथलिक है, ये जब भी बुढ़ा होएंगे, ये जब भी मरेंगे, ये लोग स्वर्ग में जाएंगे। और इनका अभी बच्चे बड़े हो गए, इनका आ, बच्चों का अभी शादी हो गया, इनका बच्चे हो गए, तो ये परिवार अभी इधर से लेके ये जो लड़का और लड़की जो पवित्र कैथलिक घर से दोनों आए हैं, वो शादी करते और उनका परिवार से उनको दोनों को पकड़ के, उनका माँ बाप कैसा है मेरे को मालूम नहीं दोनों साइड का, लेकिन इधर से पकड़ेंगे। ये जब भी दोनों आज शादी हो गया, दोनों पवित्र कैथलिक है, इधर से लेके इनको अभी कोई भी पीढ़ी दुनिया में आएगी, सब पीढ़ी पवित्र कैथलिक जिएगी, क्योंकि ये जो करते वो लाजिम इसका बच्चे सब बच्चे करेंगे। चार है, पाँच है, दस है, कितना भी बच्चे, सब पवित्र कैथलिक जिएंगे। ये यीशु मसीह ने कहा है कि एक इंसान के वजह से पूरा घर बच जाएगा। तो ये एक लड़का और लड़की के वजह से पूरा खानदान जो आएगा वो पूरा बच जाएगा। पूरा खानदान दुनिया में इतना लोगों को वो मदद करेगा, पूछो मत। तो ऐसा जिंदगी होना मांगता है. तो इसीलिए तेरा गलत फहमी है कि मैं सिर्फ पवित्र कैथलिक बनेगा और घर में बैठेगा और मैं अभी बुढ़ा हो गया है, मैं घर में मरेगा और बस स्वर्ग में जाएगा. नहीं, तू नरक में गया. तुमने यीशु मसीह का जैसा कार्य नहीं किया <clears throat> तो इंसान स्वर्ग में नहीं जाता है, कैसा जाएगा? इंसान ने, यीशु मसीह ने बराबर इंसान को जीने के लिए एक किताब रखा है, खुद का जीवन रखा है, मारियम का जीवन रखा है, जोसेफ का जीवन रखा है, अभी चेलों का जीवन रखा है यीशु मसीह ने.
और बोला, तुम चेलों का जैसा बनो और सबको, सब कैथोलिक को चलो अपने, अपना चेले बनाओ। तो जब तक तू मरने से पहला ये प्रचार नहीं करता, दूसरों को बीमारी से बाहर नहीं निकालता, भूत नहीं भगाता, ये तू नहीं करता और तू मर गया तो सीधा नरक नरक में गया। किधर गया? नरक में गया। तो हमको यीशु मसीह बोलता है, और कितना समय लगेगा? अभी डिस्क्रिप्शन में जा, पाँच दस मिनट में फौरन पवित्र कैथोलिक बन जा। तो कितना भी छोटा बच्चा है, कितना भी छोटा है, सात साल का है, बस काफी है, बहुत है, ज्यादा हो गया। तेरा जो अंदर शैतान है ना, उसको साल नहीं, वो सात साल का शैतान नहीं है, वो बराबर का शैतान है, लूसीफर है उसका नाम। वो तू छोटा बच्चा है करके, वो तेरा अंदर का शैतान जो है ना, बच्चे के अंदर, सात साल के बच्चे के अंदर, वो सात साल का शैतान नहीं है, वो तेरा बच्चे का नहीं मानेगा। वो सात साल का बच्चे को भी कभी उड़ा उड़ा सकता है, उसको भी जिंदा मार सकता है। कितना बच्चे मर के गए देखो, कैंसर होके और कुछ आ, सांस लेने का बीमारी होके, कुछ इन्फेक्शन होके, किसी का लंग्स फेल हो गया, किसी का हार्ट दिल बराबर नहीं आया था, दिल में आ, सर सुख ये था, होल था, सुराख था, वैसा बहुत लफड़े बच्चे भी मर के गए। क्यों? ये शैतान वो बच्चों का नहीं सुनता है। वो छोटा शैतान छोटा शैतान नहीं है, तुम्हारा छोटा बच्चा है घर के, वो शैतान जो बच्चों का अंदर है ना, हजारों शैतान है ना, वो छोटे बच्चे नहीं है। तो गलत फहमी ना तुम्हारी जो है ना, वो भूल जाओ आज से। तेरे को ये मिल गया ना अभी ये प्रचार, तो आज से तुम्हारा नाटका ना सब बंद कर दे। ये तेरे को भारी पड़ रहा है और आगे जाके ज़्यादा भारी पड़ता जाएगा हर दिन, तो इधर से बस बंद कर दे और जो यीशु मसीह ने बोला है ना, वही कर दे। तब यीशु ने उसे दुड़का और दुष्ट आत्मा उसमें से निकली और लड़का उसी घड़ी अच्छा हो गया। तो यीशु मसीह ने क्या किया? यीशु मसीह ने इसके बाप को बोला, नहीं, ये ये जो शैतान है ना, ये बहुत खतरनाक है, ये जाने वाला नहीं है, तुमने देख लिया ना, मेरे चेलों से ये गया नहीं।
तो इसको और कुछ करना पड़ेगा और आम लोगों को सबको बैठ के एक हफ्ता उपवास रखना पड़ेगा। उसके बाद दो हफ्ता हमको प्रार्थना करना पड़ेगा। तो तीसरे हफ्ते तू आ जा उसको लेके वापस। ऐसा बोला यीशु मसीह ने। यीशु मसीह ने उसको दुष्ट आत्मा को डांटा और दुष्ट आत्मा उसमें से निकला और लड़का उसी घड़ी अच्छा हो गया। कितना सही है, कितना आसान है, इसमें क्या करने का है। तो ऐसा दुष्ट आत्मा हम लोग भगाना मांगता है, कुछ करने का नहीं, हमको कुछ करने का है ही नहीं। हमको पवित्र रह के जो यीशु मसीह ने किया वही करने का, जो यीशु मसीह ने बोला वही बोलने का। अभी दुष्ट आत्मा वाले लोग लोग आपके पास आए तो उसको यही बोलने का। पहला प्रचार सुनाने का जरूरी है, बाद में प्रचार सुनाने के बाद उसके माँ बाप को पहला पवित्र कैथोलिक बनाओ, उनको सबको बख्शने को, सबको सबसे प्यार में जीने के लिए, सबसे दुश्मनी ख़त्म करने के लिए बोलो। ये कोई हॉस्पिटल नहीं है बीमारियों को ठीक करके, ठीक करने को इधर लेके आए और वापस ठीक करके लेके जाए, कुछ फ़ायदा नहीं रहेगा। जो बीमारी ठीक हो गया ना, उसके ऊपर जो बीमारी थी उससे ज़्यादा बीमारियां आ जाएगी ज़रूर। उसका और कुछ आ, मन में कुछ ये लाने का ज़रूरत नहीं है। बीमारी ठीक कभी भी हो सकती है, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं है। ये बदन ठीक करके और थोड़ा साल जी के कुछ फ़ायदा नहीं है बदन का। तेरा आत्मा पूरा शैतान ने भरा हुआ है तो तू नरक में जाएगा, कुछ फ़ायदा नहीं रहेगा बदन ठीक होके, उससे ज़्यादा बीमारी होके तू मरेगा, ये गारंटी है। इसीलिए माँ बाप को पहला शैतान को वो दोनों का जीवन से टिकाने को लगाना मांगता है, पवित्र कैथोलिक बनना मांगता है। उसके बाद तुम बच्चों को टिक करो, मुश्किल नहीं है।
उसके बाद सिर्फ तुम बच्चे को टिक करके वापस लेके जाएगा तो शैतान कभी भी माँ बाप का कभी भी बैंड बजा सकता है और बच्चे का भी उससे ज़्यादा वाट माँ बाप लगाएगा। बाइबल पर लिखेला हुआ है, जाके देख ले। तुम एक शैतान को निकाले, तुम वो बीमारी टिक करेगा बराबर से लेके जाएगा तो शैतान वापस आएगा। एक आएगा, देखेगा, झांकेगा, देखेगा, हाँ इसका अभी अंदर कोई नहीं है, अभी इसको हम लोग सात ले, लोगों को और लेके आता है, तो आठ लोग हो गया। तो एक साथ के अंदर आठ शैतान घुसते हैं, तो इसका हालत और बिगड़ जाती है और नहीं तो कोई दूसरी बड़ी बीमारी आती है। तो बीमारी निकाल कर कुछ फायदा नहीं है इंसान को। बीमारियां टिक करके तुम इधर उधर इन लोगों को लेके जाते हैं प्रचारों में, कुछ फायदा नहीं है बीमारी को टिक करके। बीमारी लोगों को, बीमारी हर एक को लगेगी घर में। ऐसा नहीं है कि एक ही इंसान, एक ही इंसान बीमार है, कल तुम बीमार हो जाएगा, नहीं तो तेरा डायबिटिक कोलेस्ट्रॉल है, तेरे को हार्ट अटैक आएगा। ये कभी बंद नहीं होएगा, ये सिलसिला चलते रहेगा और इसमें हर एक की मौत हो जाएगी। तो हमको क्या करने का है? हमको पवित्र बनने का है, इससे ज़्यादा बड़ा चमत्कार नहीं है। तू अगर पवित्र कैथोलिक नहीं बनता तो तुम बीमारी टक करने का मत जा। जैसा ये प्रचार वाले बोलते हैं ना, मरते दम तक तू बीमारी में ये बीमारी सह ले और मर जा, बस वही तेरा हिसाब है। तू पवित्र कैथोलिक अगर नहीं बनता है तो तेरा हिसाब जो दूसरे लोग प्रचार देते हैं ना, ये क्रूस, ये बीमारी तेरा क्रूस है और ये तू सहन ले, मरते दम तक तू ये भोग ले और उसमें से तू मर जा, ये तेरा हाल है। जो इंसान पवित्र कैथोलिक नहीं बनता ना, वो शैतान के साथ मर जाता है और शैतान के साथ नरक में जाता है, बस ये हिसाब है। तो बीमारी हो जाए या शैतान हो जाए, तरीका एक ही है। तब चेलों ने एकांत में यीशु के पास आकर कहा, हम इसे क्यों नहीं निकाल सके?
अभी यीशु मसीह को अकेले में पूछ रहे, नहीं तो इस, ये लोगों का इज्जत का भरता हो जाएगा। लोगों को सामने यीशु मसीह, अ, इनका, इनको, ये लोगों को, चेलों को सच बोलेगा और ये चेले लोगों का बैंड बजेगा, उनको अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए अकेले में पूछ रहे ये लोग अभी यीशु मसीह से, ये हम लोग क्यों नहीं निकाल सके? अभी ये लोगों ने देखा कैसा गया, कितना आसानी से गया। सिर्फ बोला तू निकल जा, बस खत्म। तब यीशु ने उसे, अ, बीस, यीशु मसीह ने चेलों से कहा, अपने विश्वास की घटी के कारण क्या विश्वास कम है? क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं, यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो तो इस पहाड़ से कह से खोगे कि यहां से सर कर वहां चला जा, तो वह चला जाएगा, पहाड़ चला जाएगा और कोई बात तुम्हारे लिए अनहोनी न होगी। अभी यीशु मसीह इनको बोलता है कि तुम्हारा विश्वास है कम है। उसके बाद यीशु मसीह क्या बोल रहा कि ये राई का जो दाना है उतना भी विश्वास है, तो यीशु मसीह बोलता है विश्वास तेरे को इस्तेमाल करना चाहना, अ, इस्तेमाल करने के लिए आना मांगता है। तेरा विश्वास छोटा है, मैं मानता हूं, बस राई का दाने का इतना ही चाहिए, तो भी यीशु मसीह बोलता है कि काफी है तेरे को पहाड़ को सरकाने के लिए। पहाड़ का इतना बड़ा नहीं मांगता हिसाब, ये, अ, विश्वास नहीं मांगता। कितना मांगता है? राई के दाने का जितना इंच। पहाड़ है कितना बड़ा देखो, और तेरा विश्वास कितना, एक राई का दाने का जैसा, एक चिंटी जो पहाड़ के नीचे है ना, उतना चाहिए। जैसा बोलते हैं ना, एक हाथी को एक चिंटी जिंदा मार देती है।
तो एक पहाड़ हिलाने के लिए, पहाड़ को उठाकर समुद्र में फेंकने के लिए तेरा मुंह से बात निकलना मांगता है। जब वे गलील में थे, बीस वापस से पढ़ेंगे। तू इस पहाड़ से कहे, क्या करने का है? पहाड़ से कहने का है, पहाड़ को डांटने का है, पहाड़ को बोलने का है। कैसा? मुंह खोलने का है। मन में मत बोलो। जो तू मन में बोलता है ना, उसका फायदा नहीं है। मुंह से निकलना मांगता है। कैसा? मुंह से निकालो। यीशु मसीह ने बोला, कहो, पहाड़ से कहो, पहाड़ से प्रार्थना मत कर। यीशु मसीह ने हमको इधर सीधा सीधा तरीका बताया कि पहाड़ से कहने का, पहाड़ को डांटने का, प्रार्थना नहीं करने का, गलती नहीं करने का। इधर शायद ये लोगों ने प्रार्थना किया होएगा जब ये, ये इसका बाप जो बोलता था तुम्हारे चेले से हुआ नहीं, यीशु मसीह को बोल रहा था, तभी ये लोग शायद उसको डांटा नहीं होएगा। चेले लोग उसको प्रार्थना में रखा होएगा, तो इसीलिए इसका ये शैतान गया नहीं। तो प्रार्थना करने का अलग समय है और पहाड़ से बोलने का दूसरा तरीका है। तूने पहला पहाड़ से बोलने का कि ये इंसान के अंदर से तुम लोग सब लोग निकल जाओ, ये अभी यीशु मसीह का बच्चा बन गया, इसका बच्चा बन गया है, स्वर्ग पिता का, यीशु मसीह का भाई बन गया है। तो ऐसा करके सब शैतान को इसका बदन से भगा दो। लेकिन पहला प्रचार करना मांगता है, गलती मत करने का, बोलने का नहीं। बाद में ये एक ही प्रचार देख के कि त्यागो ने इतना ही बोला था, <clears throat> हमारा कुछ बनता नहीं है। नहीं, हर एक प्रचार देख ले।
एक प्रचार से तुम पवित्र कैथोलिक बन जाएगा, लेकिन वो जो तेरा विश्वास है, तू रोज ये करना मांगता है। तू ये रोज नहीं करेगा, बोलेगा मैं पवित्र कैथोलिक बन गया ना, बस मैं अभी बस मेरा जिंदगी का मैं देख लेगा और मेरा परिवार को मैं मदद करता हूँ ना, बस मैं पवित्र कैथोलिक बन गया, मैं मेरा आधार से मैं सबको संभाल लेगा, पूरा परिवार को, मुश्किल नहीं है। ये तेरे को शैतान गलत बोला और तू उसमें ही छे, तू पवित्र कैथोलिक बना नहीं। तो पवित्र कैथोलिक बनने के बाद ये तूने बोलने का, और जिसको तू टिक करने को जाता है उसको पहला प्रचार करने का लाजिम। अगर इंसान वेजिटेबल हुआ है उसको प्रचार कान में डाल के रखने का, मोबाइल पर एम पी थ्री प्लेयर पर लगा के छोड़ दो कान पे। ये तरीका होता है, इंसान पहला पवित्र कैथोलिक होना मांगता है। इंसान के अंदर से शैतान सब पहला निकाल देना मांगता है, तभी ये जो उसकी जो अभी साफ हो गया है वो और भी कोई बचा है तो सबको भगा देने का, बोलने का मुंह से, सब शैतान निकल जाओ ये इंसान के बदन से। पहला प्रचार करने का उसने मानना मांगता है इंसान ने कि हाँ प्रभु मेरा, यीशु मसीह मेरा प्रभु ये ये उसने इंसान ने पहला मांगता है जो बीमार है उसके ऊपर जो भूत आया है वो इंसान को समझाने के बाद तुम लोग बाद में बोलो, जो ठंडी है, जो जुकाम है, जो जो बीमारी है उसको डांटो, तुम अभी का अभी निकल जाओ बदन से, तेरे को बदन में जगह नहीं है, उसको बोलने का बस, और वो बीमारी ठीक हो जाएगी। ये हमको आज से करने का है। जब भी तुम पवित्र कैथोलिक होता है वो दिन से तुम करना मांगता है, तभी कि आप बच जाएगा मौत से, तभी आपको शैतान हाथ नहीं लग, लगा सकता है, क्योंकि क्योंकि शैतान को मालूम है कि तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा है और शैतान तेरे से भाग जाएगा, तेरे को मौत आएगी नहीं।
तेरी हर बीमारी ठीक हो जाएगी आगे जाते जाते। तुम जैसा दूसरों को ठीक करते जाएगा तो हर एक बीमारी, हर एक मुश्किल तेरा खत्म हो जाएगा। ये तरीका है, बोलने का तरीका है। किससे? पहाड़ से। प्रार्थना का बाद में देख लेंगे। अभी फिलहाल तुम पवित्र कैथोलिक बनने के बाद सबसे तुम डांटने का सबको, ये पहला तरीका है। सबको ये शब्द आज 24 घंटा घर पे डाल के रखो, नींद में भी डाल के रखो, सोने के टाइम रात को, और सुबह उठ के इसको लिखो। और ये प्रचार तुम यूट्यूब पर रिकॉर्ड करके तुम्हारे, अ, यूट्यूब चैनल पर चढ़ा दो, मोबाइल पे रिकॉर्ड करके। इधर ही बंद करेंगे। शुक्रिया यीशु मसीह। अभी प्रार्थना करेंगे स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ। यूट्यूब लाइव पर जो इंसान है उसको और उसका पूरा परिवार को, और जो ये प्रचार सुन रहा है उनका और उनका पूरा वर-, परिवार को, सबको आप कोविड बीमारी से बचा कर रख और ब्लैक फंगस बीमारी से भी बचा कर रख। हर एक बीमारी लोगों की टिक कर, सब कमाए लोगों का करके दे। जो भी बदन का हिस्सा खराब है वो वापस से चालू करो, और जो, अ, बदन का हिस्सा, पेट का हिस्सा, कोई भी, अ, इसका बदन में जो कोई भी जो हिस्सा नहीं है वो स्वर्गदूत से नया हिस्सा डाल, डाल दे इसका बदन में। जो पढ़ाई करते उनका दिमाग बिल्कुल नया करो और बड़ा मार्क्स में लोगों को पास करवा दो। जो लोग बिजनेस करते हैं उनका बिजनेस बढ़ा, जो लोग नौकरी करते हैं उनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा। जो लोग नौकरी ढूंढते हैं नहीं उनको बड़ी कंपनी में बड़ा पगार की नौकरी दे। और जो लोगों को बैठा के रखा है कोविड बीमारी की वजह से, वो लोगों का कंपनियां वापस से चालू करके ये लोगों को वापस नौकरी पर पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के चढ़ा दो, आमीन। और ये चमत्कार देख के सबको पवित्र कैथोलिक बनने को आपका मदद और आपका प्यार, कृपा और पवित्र आत्मा का सहायता ये लोगों के पास रख दे, आमीन। अभी शब्द पढ़ेंगे स्वर्ग पिता और यीशु मसीह पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। Jesus himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sins and live for righteousness. By the wounds of Jesus I am healed. 1 Peter 2:24. Jesus answered, It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of God. Matthew 4:4. I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life. Deuteronomy 30:19. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be cheerful to do everything written in it.
Then you will be prosperous and successful. Joshua 1:8. Seek you first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given to you also. Matthew 6:33. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Galatians 2:20. Beat your plowshares into swords and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong. Joel 3:10. For I know the thoughts that I have for, toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Jeremiah 29:11. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. John 14:6. The Son of Man came not to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. Matthew 20:28.